हलो नमस्कार दोस्तों मैं रभी एक वार बार प्रोफिटेबल टेडिक स्वागत करता हूँ यह वीडियो के अंदर हम बात करेंगे कौपर के बारे में उसकी क्या संभाव ना हो सकती है उसके बारे में चर्चा करेंगे तो बात करते हैं पहरे उसके सपोर्ट के ओपर फिर ब के आसपास उससे पहला जो उसका सपोर्ट रहेगा वह रहेगा 723.50 के आसपास अगर हम यह लेवल को ब्रेक करते हैं तो फिर नेक्स्ट हमें जो ज्यान में लेना चाहिए वह लेवल है 717 का लेवल जो है वह बहुत ही एहम बनेगा और फिर 708 के आसपास का जो लेवल है व आपको याद होगा दोस्तों लास्ट वीडियो के अंदर मिले थे उस टाइम पे भी बात की थी कि यहाँ पर जो है वह 735 के लेके 700 की रेंज को अगर आप इग्नोर करोगे ट्रेडिंग के लिए तो बहुत ही फाइदा होगा या फिर यह जुसरा बताया था कि 700 के आसपास तो फिर बाय कर सकते हो और 730 के आसपास आए 35 के आसपास आए बेज सकते हो तो आपको कुछ फाइदा हो जाएगा तो यह स्टेटरगी जो है वह अगर आपने अप्लाई की होगी तो आपको जरूर फाइदा हुआ होगा 700 के लिए 732 की रेंज जो है वह आपने देखी और दूसरा यह भी बताया था कि बार-बार आपका एसल लेगा अपने अगर काम किया होगा तो अच्छी बात है कि आपको यह experience भी हो गया होगा कि volatility जो है वह किसे कहते हैं ना किया होगा तो अच्छा होगा आप नहीं क्योंकि बताया था कि ignore करो अब दोस्तों ऐसे हम ऐसे एक जान से समझना सुनना तो आपको फाइदा होगा पहला लेवल है 732-733 के आसपास 733 से लेके 740 का जो रेंज है ठीक है यह 8 पॉइंट का आप रेंज मानके सब्सक्राइब यह 8 पॉइंट का रेंज जो है वो पॉपर के लिए बहुत ही ज्यादा इंपोर्टन है अगर हम य यह रेंज को उपर के तरफ काटते हैं तो अच्छी तरीके से यह जैसे कि आप एक बुलिश केंडल देख रहे हैं वैसी केंडल के साथ अगर हम इसको काटते हैं अच्छी तरीके से बहुत ही बढ़िया तो फिर संभावना हो जाएगी कि हम जो वो 765-790-800 नया हाई भी ब 35 का जो लेवल है वो सस्टेंड करते हैं तीक अब पर्डिकलर नेक्स विक के बात करता हूं भी मैंने आपको मेजर बजा रिया तो 735 के ऊपर चलते हैं तो 740-240, 750, 758, 765 के जो लेवल है वो देखने को मिल सकते नेक्स विक यह बाट है अगर यह 733 का जो लेवल है वो सस्टेंड नहीं करता है और यहां से अगर यह गोम जाता है नीचे तो वापस यह अपने पूरा ने ट्रेंडिक अंदर चला जाएगा मतलब 700 से लेके 735 के आसपर मतलब यह वापस खेल करता रहेगा तो आपको जो थोड़ा सा देखना है सम पर जाने की कोशिश कर रहा है तो शौट नहीं करना है बाय ना करो आपकी मर्जी लेकिन शौट नहीं करना चाहिए ऐसा मेरा मानना है अगर शौट करते हो तो स्ट्रिक्ली एसल के साथ अधरवाइस इग्नोर करो शौट हो ठीक है तो यह पूरी बात थी कॉपर के लिए ज कमेंट जरूर करना पहले बारा है तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना अपने दोस्तों के साथ जरूर करना दोस्तों कि आप लर्निंग के साथ अर्निंग करना चाहते हो लर्निंग मतलब हमारा online candlestick pattern course है दोस्तों जिसके अंदर जो है वह आपको पूरे तीन महिने तक अलग प्राइज आपके सामने हैं दोस्तों सबसे बड़ी बात है दोस्तों कि आपको पहले पहले ट्राइज किजिए दोस्तों ट्राइज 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 मतलब पूरे तीन वीडियो जो है वो कोर्स के फ्री अवेलेबल है वो वीडियो जो है आप देखिए समझ ये चार्ट के उपर एपलाई किजिए अगर आपको लगेगी हाँ ये वाके ही में काम करता है आप गूगल प्ले स्टोर के उपर से हमारी एपलिकेशन के थ्रू हमारा जो कोर्स है वो सब्सक्राइब कर सकते हैं